दूसरा रूल है चंदा कभी नहीं, तीसरा जाति का अभ्यास।
Adinnadana veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi.
Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ
जैसे सुधीर राज सर ने दस गोल्डन रूल काफी डिटेल में बताए थे और उन्होंने इतनी मेहनत करके और हाउस में रखे, और वो बड़े इम्पोर्टेंट नहीं हमारा आधार है समण संघ का और आगे बढ़ने का। जो समण संघ क्या है, समण जो लोग हैं या समण समाज है या कहें हम जो समण समूह है, तो कैसे है कि उसके सारे अंग जो सारे के सारे साथ साथ है, जैसे भिक्षु संघ है, भिक्षुणी संघ है, उपासक संघ है, सब मिला के जो समण संघ बनता है। ये समण शब्द जो है देश में विदेश में लाखों लोगों तक पहुंच चुका है। पिछले सवा साल से इसकी जो गर्जना कहें हम, तो ये शब्द बहुत कानों तक पहुंच चुका है और लोगों को थोड़ा थोड़ा ऐसा लगता है कि ये कहीं ना कहीं हमारा जैसे जैसे बार बार कानों में जाता है तो कोई न कोई उससे लगाव तो हो ही जाता है, तो फिर समझने की कोशिश करते हैं। तो सोचता है हमारे महापुरुष जितने भी है, चाहे बुद्ध से लेके बाद में हमारे संत कबीर साहब सभी हुए हैं, गुरुदास रविदास जी हैं, उसके बाद काशीराम जी है, बाबा साहब है, वो ये सोचता है कि शायद ये शब्द उनसे कहीं लिंक है। और हम सभी को इस शब्द को जानने की जरूरत है, क्योंकि हमें हर कदम कदम पे हम काम करते हैं, लोगों को समझाते हैं, तो वहाँ हर किसी का एक क्वेश्चन होता है समन क्या है। और जब हम नहीं जानेंगे, हमें पता नहीं होगा इसकी डिटेल, तो हम उनको सेटिस्फाई नहीं कर पाएंगे। तो हमारा पहला गोल्डन जो रूल है वो है केवल समन। मतलब समन संघ में कौन आ सकते हैं, सिर्फ समन आ सकते हैं। और पहला रूल हमने बनाया है केवल समन आ सकते हैं, तो हमें इस समन शब्द की महत्ता, इंपॉर्टेंस समझनी चाहिए, क्योंकि दस गोल्डन रूल है, उसमें से पहला गोल्डन रूल है हमारा। गोल्डन रूल अभी प्रोफेसर साहब ने भी बता दिए थे ब्रीफ में, एक बार फिर रिपीट कर देता हूं मैं, क्योंकि हमें बार बार ये गोल्डन रूल बताने चाहिए और बोलने चाहिए कि पहला है केवल समन, दूसरा रूल है चंदा कभी नहीं, तीसरा जाति का अभ्यास कभी नहीं, चौथा संगा संघ का जो आदेश है वो सर्वोपरि है, पांचवा पद प्रतिष्ठा मंच माला अभी नहीं है हमारे, छठा, पंजीकरण कभी नहीं होगा। सातवां, संघ राजनीति में कभी नहीं जाएगा, इसके संघ के सदस्य कोई भी है वो जा सकते हैं। आठवां, संघादेश संघाधिदेश सर्वोपरि, वो सातवां है बल्कि जो संघ का आदेश है। जैसे बड़े बड़े संघ है वो तो कोई न कोई निर्णय लेते हैं, मीटिंग करके, सभा करके, जैसे अपना हाउस है सभी मिलके, तो संघ में कोई न कोई चीज पारित करते हैं, वो आदेश अगर होगा तो सबको पालना करनी है उसकी। तो आठवां, राजनीति संघ राजनीति में नहीं जाएगा। नौवां, जो संघात है, वो कई बार हम संघात को नॉर्मल ले रहे हैं। संघात कोई ये छोटे मोटे जो नियमों की जो है हम ना माने, पालना ना करें, वो नहीं है। संघात एक बहुत बड़ा घात है कह सकते हैं संघ को, जिस क्षति जितनी हो, और वो सारे मिलके लगा लगाएंगे, सबको ये लगे कि ये तो बहुत ही ज्यादा संघ के विरोध की बात की है, ऐसा आज किसी ने कोई आचरण किया है, और वो पूरा हाउस से लगेगा, तो वो संघात होगा। छोटा मोटा ऐसे नहीं, छोटी वो जो माफ करने लायक है कुछ भी है तो वो तो माफ किया जा सकता है। तो उस संघात एक बार लगने के बाद अगर वो प्रूव होगा, प्रूव भी हाउस में ही होगा, उसके बाद इसकी वापसी नहीं है। और ये हमारे जो नियम नौ है, दसवां रूल है कि गोल्डन रूल है, ये सारे के सारे कभी अमान्य नहीं होंगे। ये हमारे समण संघ का आधार है, स्तंभ है एक किस्म से, दस खंबे हैं जिन पे हमारा समण संघ जो है खड़ा रहेगा, खड़ा है, खड़ा रहेगा। तो ये पहला नियम है। इसके बारे में जैसे समण कौन है, समण का क्या अर्थ है, समण संघ में कौन कौन आते हैं, किस किस को माने, इस तरह के हमारे प्रश्न हमेशा सामने आएंगे। तो समण शब्द जो है ये बहुत पुराना शब्द है। ये व्यक्ति की विशेषता कह सकते हैं, ऐसे लोगों का समूह, ये विशेषण है, हम कह सकते हैं विशेषता बताता है, जो लोग हमेशा समता में रहते हैं, जो बराबरी में, इसको समता मीन्स कोई भी इंसान दुख सुख और कोई भी लाभ हानि या किसी तरह की गम खुशी उसमें लगभग बराबर रहे, समता में रहे। जो जैसे हम अगर पुरानी बात समझे तो बुद्ध की आनंद की स्थिति कह सकते हैं। तो इस तरह के लोग, अब हम कहेंगे बराबरी कैसे, दूसरों से बराबरी कैसे होगी, हम बराबरी की बात कर रहे हैं पूरे समाज की, तो हम ऐसे कह सकते हैं कि जब आदमी खुद इतना उसका मन सही है तो नेचुरली दूसरा भी ऐसे ही होगा या उसको ऐसा समझेगा। तो ऐसे लोगों का समूह, तो वो लोग सारे उस टाइम Buddha के टाइम से पहले हम कह सकते हैं बराबरी में रहते थे। और ऐसे लोगों का जो समूह है वो समन लोगों का समूह है, ये समन संघ है।
और इसका जो उल्टा अगर हम कहें तो वो वमन, इससे रिवर्स के आचरण करने वाले लोग, वो वमन या ममन, वम माने उल्टी, तो उससे जो आचरण जो उल्टा करते हैं वो बमन है। तो चलो हमें बमन से कुछ नहीं करना, हमें समन से मतलब है। अब हम ये देखें इसको कि ये समन वर्ड हमें नया लगता है और कितना पुराना है। हमें इस पे अगर देखा जाए तो हम ये सोचे कि ये कहाँ चला गया ये समन वर्ड, ये कहाँ हमारा वो इतना पुराना वर्ड, अब तो हमें चलो पता चल रहा है, लेकिन कहाँ था ये, किसके लिए यूज होता था, कैसे ये गायब हुआ। तो गायब करने की जो बात करें तो जो लोग कोई व्यवस्था को अपना कब्जा करना चाहते हैं, कुछ वो कोई न कोई षड्यंत्र रचते रहते हैं, तो शब्दों का बहुत बड़ा उसमें रोल होता है। ये पाली भाषा जैसे है, हमें पता ही नहीं थी क्या पाली होती है, तो अब तो समझ में आ गई, अब तो हमें पता चल रहा है। तो उस भाषा के आ, कह सकते हैं आधार पे या उस हिसाब से जो समन वर्ड है वो हमारे जो विरोधी जिनके लिए बड़ा खराब था, जो बराबरी चाहते नहीं थे, ऐसे लोगों की कोई जो उल्टा चाहते थे ऐसे लोगों के बजाय, तो उन्होंने उसको शब्द को कहीं ना कहीं बिगाड़ा, इसको समन से सरमन कर दिया। और ये कर क्या दिया, हम इसको ऐसे कह सकते हैं कि ये जैसे कबीर साहब के दोहे हैं या रविदास जी के हैं, वो दो को कई बार हम एक देसी से तरीके से पढ़े तो उनमें बमन वर्ड आया हुआ है काफी बार, और समन शायद मेरे मेरे को ध्यान नहीं है, लेकिन बमन तो बहुत है, बामन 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 बार बार आया है। वो ये तो हो सकता है कि बामन कुछ लोग होंगे जो खराब थे इसलिए उनका नाम आ गया, जो हम यहाँ के moolnivasi थे वो तो थे ही थे, तो इसलिए शायद आया भी होगा, तो मुझे थोड़ा इसका पता नहीं है। तो ऐसे जो वर्ड को बाद में इन्होंने, इसका मतलब ये बारह सौ तेरह सौ पंद्रह सौ तक तो था ये सब, बाद में इन्होंने कहाँ गायब किया, कैसे किया, वो अब हमें पता चल रहा है कि इन्होंने, या कहीं ना कहीं क्या होता है, कुछ अपने साहित्य में लिखने वाले ये रह गए, हम पहले तो थे सब कुछ, तो कुछ टाइम ऐसा हुआ कि हम भूल गए या हमें अधिकार वंचित किया या कैसे किया, हो सकता है इन्होंने किताबों में लिख दी लिख दिया, तो वो किताबों में सरमन समन के बजाय जैसे खुद को ब्राह्मण या सरमन कर दिया। और जब संस्कृत भाषा आई तो जिसमें री और स वगैरह है, श्रय श्रय री बनता है सरमन, श्रय बनता है स और र से, और दुए वाला स और होता नहीं है, और जो दूसरा पेट पाड़ वाला स नहीं होता पाली भाषा में, रह दूसरा मात्रा नहीं होती। तो ये सब इन्होंने संस्कृतिकरण करने के बाद, संस्कृत का जो संस्कारित भाषा है पाली से, उसके बाद इस वर्ड को इन्होंने यूज करना किया होगा। और हमें फिर बाद में पता चला कि हम पढ़ते पढ़ते श्रवण पढ़ने लगे, श्रवण ही हमें पता है। और अगर हम देखें पिछले पिछले बीस तीस पचास सालों में हमारे बहुत सारे संगठन है अलग है, जो हमें बताया तो वो कहाँ से पढ़ा उन्होंने, उन्होंने भी बमनों के जो लिखी गई चीजें हैं वही पढ़ी और हमने उसी को आगे बढ़ाया। उस पर देखा नहीं भी क्या है, नहीं पता तो नहीं पता था, अब पता चल गया है। तो समण वर्ड को फिर कभी हमने ध्यान नहीं दिया। अब हम अपने आप में गर्व करते रहे हैं। सभी यहाँ जो है बैठे हैं सबको पता है कि हम श्रमण की बड़ी गर्व से कहता है हम तो भाई श्रमण है, श्रम करने वाले लोग हैं, बमन है खाली बैठे जो फ्री में खाने वाले लोग हैं, बिना काम करके खाने वाले। लेकिन ये इन्होंने प्रचारित करके हमें इस तरह से बना दिया कि हम काम करते रहे, हमें श्रमिक बना दिया, हमें श्रम करने वाला बना दिया। तो हम अपने आप में गर्व महसूस तो करते रहे, लेकिन हमें पता नहीं, हमारा इतिहास ना पता चल जाए हमें। अब हमें पता चल गया श्रम, समण मीन्स हमारा ओरिजिनल वर्ड समण है, और सब कुछ हम थे, राजा हम थे, चिकित्सक हम थे, प्रोफेसर हम थे, शिक्षाविद हम थे, यूनिवर्सिटीज हमारी थी, हमारे प्रोफेसर थे, सर्जन थे, डॉक्टर्स थे, जो भी सब कुछ था, सैनिक हम थे। तो सारा का सारा क्यों थे थे नेचुरली ज्यादा संख्या थी हमारी समणों, यहाँ के moolnivasi बाहर से आएंगे तो कितने लोग आएंगे, थोड़े बहुत हैं। तो उस हिसाब से हम कह सकते हैं ये सब कुछ हमारा था, लेकिन हमें इन्होंने क्या है कि श्रमण बना के श्रमिक बना गए। अब हम कहीं किसी से बात करेंगे, कोई न कोई कहे अरे तुम तो भाई श्रमण हो, श्रम करने वाले, तो हम वहीं थोड़ा चुप हो जाते भी अपना तो काम यही है, श्रम काम करना, और काम के बोझ के नीचे दबे रहते हैं। गर्व गौरवान्वित महसूस भी करते होंगे, भाई ठीक है हम तो श्रम करके खाते हैं भाई, लेकिन असली बात है सारा कुछ है, काम वो भी है, कोई शासक है वो भी तो काम करता है, सैनिक है काम करते हैं, प्रशासन काम करते हैं, काम तो वो भी करते ही हैं। तो हम उसको ऐसा भी नहीं समझे तो सारे काम हम करते थे। ये इन्होंने एक किस्म से शब्दावली का जो बड़ा है, और हमारे जो जितने संगठन कहें या बहुत हमारे बिना संगठन पुराने साथी है, उन्होंने बखान किया, वो इनकी किताबें पढ़ पढ़ के जो लिखी किसने, जिन लोगों ने लिखी उनकी, उन्होंने जैसे लिखा वो हमने पढ़ पढ़ के बताया। तो हमने थोड़ा सोचा नहीं, अब हम सोचने लग गए हैं तो हमारी सारी पाली भाषा संस्कृत संस्कृति हमारी पुरानी क्या है, सब कुछ है। और ये सब जो अठारह सौ सैंतीस, अठारह सौ इकहत्तर, उसके बाद उन्नीस सौ सैंतीस, ये जेम्स प्रिंसेप और जो अशोक स्तंभ और शिलालेख हैं और स्तूपाज हैं, इन पे जो पाली भाषा में जो लिखे हुए थे इतने चौरासी हजार जो शिक्षाएं बुद्ध की, जो ये बमन है अब तक पढ़ भी नहीं पाए थे कभी, डेसिफर करना बोलते हैं इसको, वो उन्होंने अंग्रेजों ने डेसिफर करके सारा कुछ बताया। हमें तब भी पता नहीं था क्योंकि हमें आजादी मिलने तक तो वही बात है, पढ़ने का अधिकार ही नहीं था। संविधान लागू होने के बाद थोड़ा थोड़ा हमने पढ़ना शुरू किया, तो पहले शुरुआत में तो हम कह सकते हैं कि हमारे खाने के लाले थे, कोई पढ़ने वाली जो जनरेशन थी, हमारे बाप दादा कोई होंगे, उनको बोलने का, पानी पीने का ये सब अधिकार ही वो मिलने लगे, तो थोड़ा थोड़ा उनको पढ़ाई की सूझी, तो पढ़े पढ़ के फिर हमें ये, हालांकि अंग्रेजों ने पहले ये सब कर रखा था लेकिन हमें पता तभी चला, हमें ज्ञान हुआ। ठीक है, आज भी हम लेकिन पूरी तरह से पूरी तरह का कुछ भी बहुत कम लोग हैं इसमें इंटरेस्ट रख रहे हैं, अपना ऐशो आराम में खोए हुए हैं, सब कुछ पढ़ लिए, सारा कुछ कर लिया। आज भी वो समझने को अपनी संस्कृति या अपनी पुरानी इन चीजों को पे ध्यान देने की जरूरत नहीं समझते हैं। ये ऐसे कह सकते हैं सौ सौ से तीन सौ सालों के बीच का सारा मामला है, जो हम देख सकते हैं कि ये सब सारा का सारा हमें, और ये हम ऐसे भी सोच सकते हैं कि लिखा, किसी ने लिख दिया और हमने मान लिया। जैसे हम कल मैं कह रहा जाति का अभ्यास नहीं करना, तो जाति किसने बनाई किसने लिखी हमें पता नहीं, लेकिन हम अभ्यास कर रहे हैं उसका, इसलिए प्रॉब्लम है, इसलिए बढ़ रही है। अभ्यास बंद कर दे तो बंद हो जाएगी। तो इसी तरह हमें सम्मान कौन है ये पता है, बराबरी में रहने वाले हैं, तो उस तरह की हम सोच अपनी बढ़ाएं, बढ़ाएंगे तो जो है हम कहीं ना कहीं जो है इकट्ठे होंगे, जुड़ेंगे, जीतेंगे। तो समन जिन जिनका संग है वो सब हम पहले थे ही। और इसको हम ऐसे भी कह सकते हैं, कई बार कोई कहता है हम समन कैसे थे भाई, कैसे हो सकता है बराबर बराबरी का, और कई क्वेश्चन ये उठाते हैं कि नहीं ये तो बुद्ध धर्म का है समण, बुद्ध भिक्षु संघ है, तो वो पता नहीं है एक्चुअली में पूरा इस पे मंथन करें कि इसको ऐसे सोच सकते हैं हम कि एक गांव है, उसमें गांव में सारे साथी, सारे जो लोग हैं बराबर है। अब उसमें से किसी एक साथी ने, एक समन ने, हम समन आगे सारे बराबर है, समन है जो भी हम उसको पहचान दें, उसने कोई डिग्री ले ली, कोई पी एच डी की कर ली, कुछ ऐसा खास, जैसे उस समय में बुद्ध ने कर ली, बुद्ध की डिग्री मान लो, ज्ञान प्राप्त कर लिया, तो वो जो गांव में आज ऐसा बंदा है जिसने कर ली, तो वो समनों में से ही हुआ जो बराबर में रहने वाले लोग थे। अब उसने कुछ लोगों को वो डिग्री के हिसाब से उनको सिखाना शुरू कर दिया, तो कुछ लोग उसकी इच्छा रही थी कि जैसे मैंने डिग्री करी है ऐसे इनको सिखाऊं मैं, तो भिक्षु और भिक्षुणी महिलाओं को भी सिखाएंगे। तो वो सिखाने के लिए अपना पूरा प्रयास शुरू कर दिया। तो वो कुछ ऐसा वर्ग उसमें से निकल गया जो भिक्षु संघ बन गया, जो चलो उसके बराबर नहीं पहुंच पाए लेकिन एक उसकी काफी नजदीक पहुंचे, ऐसे भिक्षुणी संघ बन गया बन गया। तो उनके नियम बना दिए अलग भी, तुम्हें अगर इतना सीखे तो तुम्हें ऐसे रहना है। अलग अलग थे भिक्षुणी संघ के भिक्षु संघ के नियम। लेकिन आप इसमें हम जाए है तो सारे उसी एक परिवार, उस गांव के जो एक पहचान थी ओरिजिनली उससे, उसी में से कुछ कहते हैं, कह सकते हैं कि कुछ सीखने तो आए और लेकिन वापिस अपने उन नियमों को बंधने की बजाय वापिस अपनी पहचान गांव में रहने लगे, मतलब अलग पहचान नहीं कराई। वो उपासक संघ जैसे पुराना था, वो उपासक संघ और उपासिका संघ हो गया। तो ये उसी तरह का हम इसको सोच के समझ सकते हैं कि उस टाइम सब बराबर थे और ये भिक्षुणी संघ, भिक्षु संघ और जो है उपासक संघ, उपासिका संघ, वो सब ऐसा कोई अलग संघ था नहीं, समण संघ ही था। इसी तरह हम ऐसा कह सकते हैं कि बुद्ध, हमारा जो यहाँ समण संघ का कोई मकसद है वो पुराना है, हमारा कोई बुद्ध धार्मिक उससे नहीं है कोई लिंक। अब बार बार कोई सोचते हैं कि ये समण संघ चला रखा है कि आप बुद्ध धर्म अपनवा रहे हैं या बुद्ध धर्म में हमें लाने की कर रहे हैं, ऐसा कुछ नहीं है। हमारा तो ये सिंपल जैसे पुराने टाइम में आम लोगों का संघ वो संघ है। और बुद्ध के टाइम भी हम बुद्ध भी उसी संघ के हिस्सा थे।
हम्म।
बाद में उन्होंने डिग्री कह, कह सकते हैं जो भी ज्ञान प्राप्त करके थोड़ा सा ऊपर उठे, लेकिन उसी संघ के हिस्सा थे। अब इस ये समझाने के लिए ना, अगर उस संघ के हिस्सा थे तो हम कह सकते हैं कि कैसे थे, कोई कहे भाई उसको सजा किसने दी, उसको समण संघ ने सजा दी जो भी उस टाइम एग्जिस्ट कर रहा था। उसके बाद ही तो भिक्षु वो प्रयोज्या लेके बने। जब को ये कहानियां बार बार बताते हैं कहानी की ये कोलिया वंश और शाक्य वंश की जो पानी को रोहिणी नदी पे लड़ाई थी, और वो जब फैसला हुआ कि हम लड़ाई करेंगे तो गौतम बुद्ध सिद्धार्थ गौतम नहीं माने उस उनको, भाई ये लड़ाई में कुछ रखा नहीं है और मैं आपकी बातें नहीं मानूंगा, इससे नुकसान ही होता है, आप जो भी है समझौता करें। तो लेकिन वो संघ का जो फैसला था बहुमत से फैसला मानना था, नहीं मानने के वो नियम थे भी, उनको सजा होगी, तीन तरह की सजा थी। उन तीनों में से चलो वो एक ले ली और वो अपने प्रयोज्या ले गए या देश निकाला ले गए, शांति से चले गए अपने वहां से, सबने विदा किया।
ये इससे ये मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि कोई इसको समझना चाहे भी कब था कैसे था, कोई क्वेश्चन उठाता तो वो सब समझने के लिए है कि ऐसा नहीं है, इसको हम ऐसा करके समझ सकते हैं। पहले पहले का है समण संघ, Buddha से भी पहले का समण संघ है। तो इस समण संघ की जो बात है वो थोड़ा सा समझाने के लिए ये सब मैं बताना चाह रहा था। और इसको जो हमारे संगठन है वो सारे वो ढंग से लेते हैं। अब हमें इकट्ठा होना जरूरी है, लेकिन संगठन क्या है, वो संघ में रहने के बजाय जो संगठन कह सकते हैं उसको सर्वोपरि मानते हैं। उनके लिए तो हम कहते हैं समण संघ जो है सबसे सही है, वो अपने संगठन को ज्यादा सर्वोपरि बता रहे हैं। और आज चौहत्तर साल हो गए, अब संगठन तो कब से बन रहे हैं और बन रहे हैं और भी बनते जाएंगे। हमारे तो हालत खराब होती जा रही है। जैसे कह रहे हैं कि उनतीस लाख संगठन है और चार लाख एक्टिव है। तो संगठन जो आजादी के बाद बढ़ते गए बढ़ते गए, जब जैसे जैसे बढ़ते गए हैं तो हमारे अधिकार तो बचने चाहिए थे। अब बताओ आपको कौन से अधिकार बच रहे हैं? सभी कहते हैं बाबा साहब तेरा मिशन अधूरा, हम सब मिलकर पूरा करेंगे पूरा, और पूरा कर, करने का जो काम है कोई नहीं करता, पूरा हो कहाँ रहा है? अब मिशन तो वापस जा रहा है। आज की देश को हालत क्या है, सब प्राइवेटाइजेशन हो रहा है, हमारी शिक्षा व्यवस्था कहाँ है, और अब तो बहुत ही ज्यादा हाल खराब है। जो लोग हैं हमें हम हमारे आम लोगों को भ्रमित कर करके कर करके कहाँ पहुंचा लिया, और हम लोग समझने के लिए तैयार नहीं है। हमारे इतने पढ़े लिखे ज्ञानवान सब कुछ है, वो लोग भी यहाँ जैसे इसमें कहाँ आने को तैयार है, नहीं समझने को तैयार है, जबकि सामने दिख रहा है, सामने पिटाइयाँ हो रही है, सामने सामने लोग चीख चीख कर बार बार अखबारों में पढ़ते हैं, टीवी पे, अरे सुधरो, तुम अपनी औकात में रहो, कभी कुछ, कभी मार पिटाई, कभी मूछ रखने पे, सब तो हो रहा है और रोज हो रहा है, एक दिन कुछ, दो दिन, कभी कहीं कभी कहीं। और हमारे संगठन है वो वहाँ वही बात जा जाके वहाँ अपना फोटो खिंचवाना वो सब करके, और जो है असली काम है, अगर वो इकट्ठे हो गए चले जाएं तो बचाव हो। तो समण संघ तो इकट्ठा होने के लिए इसीलिए जोर दे रहा, जिस दिन हम इकट्ठे हो जाएंगे तो ये जुम जाती है अपने आप ही बंद हो जाएगी। तो हमें जुड़ना है, जोड़ना है, इसी पे फोकस है हमारा। आज ये पहला गोल्डन रूल है, इसको हमें समझाने के लिए थोड़ा सा डिटेल में कोशिश की है मैंने। और हम जुड़ेंगे, जीतेंगे, और जब जब जुड़े हैं तब तब जीते भी हैं। और अब जुड़ जुड़े जुड़ना शुरू हुआ है तो बड़ी तेजी से, जैसे बात कर रहा था, जुड़ रहे हैं, जुड़ते जा रहे हैं, और जुड़ जुड़ जुड़ेंगे तो जीतेंगे, जुड़ के रहेंगे हम और जीत के रहेंगे। संगं नमामि, संगं नमामि, संगं। Thank you sir.
S P Pariyar sir.
Ji sir.
Sir बहुत बहुत साधुवाद, बहुत अच्छा।
साधु साधु साधु, बढ़िया।
सर इस।
आप सभी से ये निवेदन है कि अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है या बाकी वीडियो अच्छी लगी हैं और आपको लगता है कि धम्म की वीडियो किसी को और मिलनी चाहिए या किसी को गिफ्ट में भेजनी चाहिए या किसी भाषा में कन्वर्ट करके आगे बढ़ानी चाहिए या प्रिंट में किताब में छापनी चाहिए या इसकी जो ऑडियो है उसे निकाल के भेजना चाहिए या इसका किसी पार्ट को इस्तेमाल करना चाहिए, तो आपको लिबर्टी है, आपको छूट है। ये सभी कॉपीराइट फ्री हैं। आप अपने facebook पे, अपने पेज पे, अपने ट्विटर पे या अपने हैंडल पे या लिंक को कहीं भी शेयर कर सकते हैं, कहीं भी चला सकते हैं। आप यूट्यूब पे भी चला सकते हैं, अपने नाम से चला सकते हैं। इसके लिए इजाज़त लेने की या परमिशन ले लेने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। आप इसको अपना मान के चलाएं, क्योंकि धम्म सबका है। हम जो बताते हैं वो भगवान बुद्ध का है या महापुरुषों का है, उन्हीं की बात को सरल भाषा में बताते हैं। हमारा सिर्फ इतना राइट है इस पर कि हम इसको लोड कर देते हैं, बाकी सारी ये पूंजी आपकी है। धन्यवाद।
धम्मं शरणं गच्छामि।
Buddhaं शरणं गच्छामि।
धम्मं शरणं गच्छामि।
धम्मं शरणं गच्छामि।
संघं शरणं गच्छामि।
संघं शरणं गच्छामि।
द्वितीयंपि बुद्धं शरणं गच्छामि।
द्वितीयंपि बुद्धं शरणं गच्छामि।
द्वितीयंपि धम्मं शरणं गच्छामि।
द्वितीयंपि धम्मं शरणं गच्छामि।
द्वितीयंपि संघं शरणं गच्छामि।
द्वितीयंपि संघं शरणं गच्छामि।
तृतीयंपि बुद्धं शरणं गच्छामि।
तृतीयंपि बुद्धं शरणं गच्छामि।
तृतीयंपि धम्मं शरणं गच्छामि।
तृतीयंपि धम्मं शरणं गच्छामि।
तृतीयंपि संघं शरणं गच्छामि।
तृतीयंपि संघं शरणं गच्छामि।
साधु साधु साधु।